दोस्तों, madhya pradesh में भाजपा की सरकार है और जब आप madhya pradesh के भीतर इन नेताओं के Twitter हैंडल देखेंगे तो आपको लगेगा कि जैसे madhya pradesh विश्वगुरु बन चुका है, विश्वगुरु में अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहा है या फिर madhya pradesh पूरी दुनिया में एक अलग पहचान बना चुका है। लेकिन जब ज़मीनी स्तर पर सोचेंगे या देखने की कोशिश करेंगे तो ऐसा लगेगा कि शायद इनमें से कुछ भी नहीं हुआ, वो सिर्फ Twitter पर एक चवन्नी छाप पोस्टर के रूप में दिखाई दे रहा है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। और ज़्यादा सोचेंगे तो आपको दिखाई देने लगेगा कि madhya pradesh भले कुछ बने ना हो, लेकिन madhya pradesh की शिवराज सरकार शायद madhya pradesh को एक ज्ञापन प्रदेश के रूप में स्थापित ज़रूर कर देगी। ऐसा हम इसलिए कहने को मजबूर हैं क्योंकि madhya pradesh का बेरोजगार युवा आए दिन किसी न किसी चीज़ के लिए ज्ञापन देने जा रहा है। अभी तो केवल युवा जा रहा है, हो सकता है कि madhya pradesh में ऐसे हालात हो जाएं कि नेता, मंत्री, अधिकारी एक दूसरे को काम के लिए सिर्फ ज्ञापन देते रहें, लेकिन काम कुछ नहीं होगा, ज्ञापन चलता रहेगा। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं saral talk. सभी से एक अपील है कि इस आवाज़ को सब्सक्राइब कीजिए और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर शेयर कीजिए। साथ ही साथ saral talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को भी आप लोग फॉलो कीजिए। साथ ही साथ एक निवेदन है कि इसे हर जगह ज़रूर शेयर करें जिससे आपके मुद्दे समस्त नागरिकों के सामने हो, न कि लोगों के सामने चूल्हे की आग की तरह जो बुझ जाती है उस तरीके से आपके मुद्दे पड़े रहें। आपके मुद्दे तभी दिखाई देंगे जब आप इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर पूरी तन्मयता के साथ शेयर करेंगे। तो बहरहाल हम बात कर रहे थे madhya pradesh के बेरोजगार युवाओं की। इस समय madhya pradesh में दो मुद्दे प्रमुखता के साथ उभर करके आ रहे हैं। युवा बार बार आवाज उठा रहा है MPTET 51000 पदों के लिए, तो दूसरी तरफ MP मेरिट लिस्ट की बात कई बार कही जा रही है। madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan का ध्यान वैसे तो हर जगह पर होगा, उनके आप ट्वीट देखेंगे तो जन्मदिन की शुभकामनाएं, शादी की शुभकामनाएं, किसी के यहाँ कोई बच्चा हो गया होगा तो शायद उसकी भी शुभकामनाएं आपको नजर आ सकती हैं, लेकिन नजर नहीं आएंगी तो 51,000 पद MPTET वर्ग 3 के लिए क्या होना है, MP मेरिट जो पुलिस लिस्ट है उसके लिए madhya pradesh का युवा कई बार कह रहा है, उसको लेकर के गंभीरता आपको नजर नहीं आएगी। ये गंभीरता सिर्फ madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan के साथ नहीं, बल्कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी उनसे नहीं पूछेंगे कि भाई साहब इसका क्या हुआ, क्योंकि वो मन की बात में कुछ और ही जिक्र करते हैं। उन मन की बातों से शायद देश के युवा का पेट नहीं भर सकता, इसीलिए उस मन की बात को भी अब लोगों ने देखना बंद कर दिया है। जब आप पेज पर जाएंगे तो आपको दिख जाएगा कि मन की बात कितनी सुनी जा रही है। तो हम बात कर रहे थे कि madhya pradesh के भीतर, madhya pradesh के भीतर वैसे तो आपको चीतों के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। मोदी जी भी टाइम निकाल लेते हैं, जब दो चीतों को बाड़े में छोड़ दिया गया तो उसके लिए ट्वीट के लिए टाइम निकाल लिया, लेकिन इसके लिए टाइम नहीं लगेगा कि madhya pradesh के जो बच्चे हैं उनके साथ क्या हो रहा है। उसके लिए किसी भी प्रकार की एक्टिविटी न देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के प्रति जो है उनके द्वारा दिखाई जाएगी और ना ही madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan जी के द्वारा दिखाई जाएगी।
सबसे बड़ा सवाल यह है कि madhya pradesh के बेरोजगार युवा समय निकाल करके अपना चाय नाश्ता पानी करके जाते हैं कि भाई ज्ञापन देंगे। आज उन्होंने डीपीआई में ज्ञापन दिया है इक्यावन हजार पदों के लिए। आप जिस तरीके से विजुअल्स में देख पा रहे हैं कि युवा हैं, साथ में पुलिस भी खड़ी हुई है, ऐसे खड़ी हुई है कि जैसे उनको ऐसे देख रही हो कि रिसर्च आर्टिकल लेकर के आए है madhya pradesh का युवा। रिसर्च आर्टिकल नहीं लाया है, वो ज्ञापन लाया है जिसमें उसके भविष्य की मांगे हैं, लेकिन सरकार सुन नहीं रही है। पुलिस भी ऐसे खड़ी हुई है जैसे उनका पता नहीं किसी समस्या का निदान कर देगी। इस तरीके से उसको देख रहे हैं और देखने के बाद उन मांगों का क्या होगा, वो ज्ञापन कूड़े कचड़े में पड़ा होगा, पता नहीं है, क्योंकि ज़मीनी स्तर पर कुछ नहीं है। और जब ज़मीनी स्तर पर कुछ ना हो तो इस सवाल अपने आप खड़े हो जाते हैं और इनके जवाब madhya pradesh की शिवराज सरकार को देने चाहिए, जो कि नहीं दे पा रहे। आखिर देंगे क्या? जब कुछ किया होगा तब तो देंगे, जब कुछ किया ही नहीं तो दे क्या सकते हैं। हो सकता है अगली साल चुनाव की तैयारी चल रही हो और उस चुनाव की तैयारी के चलते कई प्रकार के नोटिफिकेशन निकाल दिए जाएंगे। उन नोटिफिकेशन को madhya pradesh का युवा देखेगा जब तक चुनाव की तारीख आ जाएगी और कहेंगे कि जितवा दीजिए, अगली बार आपकी भर्ती हो जाएगी। madhya pradesh का बेरोजगार युवा madhya pradesh की शिवराज सरकार और देश की केंद्र सरकार के रवैये पर क्या सोचता है और MPTET 51000 पद क्या आ पाएंगे या फिर नहीं आ पाएंगे, या इसी तरीके से ज्ञापन कार्यक्रम चलता रहेगा? और अगर नहीं आते हैं तो madhya pradesh के बेरोजगार युवा का क्या अगला स्टेप होगा, वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और जैसा कि हमने कहा कि इस आवाज़ को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, जिससे आपके मुद्दे हर जगह दिखाई दे, न कि चूल्हे की आग की जो बुझी हुई आग है उसकी तरह पड़े रहें। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।